Hello friends, welcome to just for you channel. और फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने unboxing करने वाला हूं 12 वोल्ट 10 वाट का solar panel, जो फ्रेंड्स loom solar की तरफ से मुझे भेजा गया है। तो India number one friends solar panel company है फ्रेंड्स loom solar, तो आप सभी लोगों को तो पता है। तो thanks to Loom solar friends. तो फ्रेंड्स चलिए बॉक्स को ओपन करता हूं और आपको दिखाता हूं कि बॉक्स के अंदर आपको क्या मिलते हैं और इसका परफॉर्मेंस कैसा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं ये है आपका solar panel जो 10 वाट का है फ्रेंड्स, और यहाँ पे loom solar लिखा है। और फ्रेंड्स उसके साथ आपको एक वारंटी कार्ड आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे वारंटी के बारे में एक चीज़ आपको कहना चाहता हूँ, 25 इयर्स परफॉर्मेंस वारंटी आपको मिल जाते हैं। तो एक बार अगर आप इसको इंस्टॉल कर लेते हैं तो 25 इयर्स आपको कोई भी टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स अभी बात करता हूँ इसका क्वालिटी के बारे में फ्रेंड्स। तो इसका क्वालिटी फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा मुझे लगा है, बहुत ही मजबूत है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। और इसके ऊपर कोई भी अगर पत्थर वगैरह भी फेंकते हैं तो आपको कोई भी परेशानी नहीं होगा, कोई भी क्रैक वगैरह नहीं आएगा। और फ्रेंड्स ये पॉलीक्रिस्टलाइन पैनल है तो मोनोक्रिस्टलाइन के जैसा इसका एफिशिएंसी नहीं होगा। अगर आप डायरेक्ट सनलाइट पे नहीं रखते हैं तो यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप हो सकते हैं। और फ्रेंड्स इसका फुल स्पेसिफिकेशन आपको यहाँ पे दिया गया है, तो आप अगर इसको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स मैक्सिमम पावर है फ्रेंड्स टेन डब्ल्यू पी और मतलब टेन वाट का, और मैक्सिमम पावर वोल्टेज है फ्रेंड्स 19.25 वोल्ट्स, और मैक्सिमम पावर करंट है फ्रेंड्स 0.52 एम्पियर का। शॉर्ट करंट सर्किट जो टेस्ट यहाँ पे किया है उसका फ्रेंड्स यहाँ पे पॉइंट फाइव फाइव एम्पियर का है। ओपन करंट वोल्टेज जो है फ्रेंड्स 22.5 वोल्ट का है। मैक्सिमम सिस्टम वोल्टेज फ्रेंड्स 600 वोल्ट का है। तो फ्रेंड्स अभी चलिए यहाँ पे जो बैक सेक्शन पे जो कनेक्शन सेक्शन है यहाँ पे इसको मैं ओपन कर देता हूँ। तो इसको ओपन करना बहुत ही आसान है और यहाँ पे देख सकते हैं नेगेटिव पॉजिटिव दो पॉइंट आपको यहाँ पे दिया गया है। कोई भी डायरेक्ट वगैरह इसके साथ यहाँ पे अटैच नहीं आते हैं, तो अगर आप डायरेक्ट बैटरी के साथ कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे प्रॉब्लम आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी यहाँ पे मैं वायर को कनेक्ट करता हूँ और थोड़ा बहुत टेस्ट करके मैं आपको दिखा देता हूँ इसका परफॉर्मेंस कैसा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो मैं वायर कनेक्शन कर रहा हूँ अभी, तो ये वन एम एम का वायर है। तो अगर आपके पास टू एम एम का है तो वो भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा आप यहाँ पे नहीं लगाएंगे। और यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं माइनस प्लस यहाँ पे नेगेटिव पॉजिटिव यहाँ पे देख के आपको इसको अटैच करना होगा। तो आपको याद रखना होगा कौन सा आपका पॉजिटिव है कौन सा आपका नेगेटिव है, और उसके बाद ही एक कैप को यहाँ पे लगाना होगा। तो अभी फ्रेंड्स मैं यहाँ पे कैप को लगा देता हूँ। तो अभी फ्रेंड्स मैं यहाँ पे मल्टीमीटर के थ्रू वोल्टेज टेस्ट करके मैं आपको बता देता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे अभी मैं शेड पे रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और यहाँ पे फ्रेंड्स जो वोल्टेज यहाँ पे आ रहे हैं आप देख सकते हैं 15.87, 15.86 यहाँ पे वोल्टेज अप डाउन कर रहे हैं, फ्लैक्चुएट कर रहे हैं। और फ्रेंड्स ये मोनोक्रिस्टलाइन है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं शेड पे ही आपको 15.7, मतलब 16 वोल्टेज तक यहाँ पे आपको मिल रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स नेचुरली solar panel पे जो आपका वोल्टेज बोलते हैं उससे बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे loom solar का जो solar panel है यहाँ पे ज़्यादा वोल्टेज प्रोवाइड कर रहे हैं। और फ्रेंड्स अगर इसको मैं धूप पे ले जाता हूँ, डायरेक्ट साइन पे ले जाता हूँ, तो ये मैक्सिमम 19 वोल्टेज तक यहाँ पे शो करेगा। loom solar का जो स्पेसिफिकेशन है वहाँ पे आप देख सकते हैं, वहाँ पे ये लिखा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे पास एक एलईडी है जो 12 वोल्ट का है। तो यहाँ पे मैं अभी इसको टेस्ट करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे प्लस को प्लस के साथ और माइनस को माइनस के साथ यहाँ पे कनेक्ट करना होगा आपको। तो यहाँ पे मैं कनेक्ट करता हूँ और देख सकते हैं यहाँ पे ग्लो कर रहे हैं, लेकिन फ्रेंड्स बाहर पे धूप पे मैं यहाँ पे शूट कर रहा हूँ तो इसलिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको नज़र में नहीं आ रहे हैं, बहुत ही कम रोशनी यहाँ पे लग रहा है। और फ्रेंड्स ये एलईडी बहुत ही पुराना है तो इसलिए फ्रेंड्स थोड़ा बहुत यहाँ पे कम रोशनी शायद आपको आ रहे हैं, लेकिन फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स अभी मैं डायरेक्ट सनलाइट पे यहाँ पे इसका वोल्टेज टेस्ट कर रहा हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 19 पॉइंट समथिंग यहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे कनेक्शन प्रॉब्लम हो रहे हैं और मेरा मल्टीमीटर ठीक ठाक नहीं है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं 19 पॉइंट समथिंग यहाँ पे शो कर रहे हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स इसका स्पेसिफिकेशन पे जो मैक्सिमम पावर वोल्टेज आपको दिया है 19.25 वोल्ट, तो सही दिया है, एकदम करेक्ट दिया है। और फ्रेंड्स अभी यहाँ पे मैं जो 12 वोल्ट डीसी मोटर होते हैं उसको मैं कनेक्ट करता हूँ और आपको टेस्ट करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अभी यहाँ पे देख सकते हैं डीसी मोटर बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे घूम रहा है, बहुत ही तेजी से घूम रहे हैं और ये बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स। एकदम डायरेक्ट यहाँ पे पावर नहीं देना चाहिए क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे एम्पियर यहाँ पे ज़्यादा हो जाते हैं कभी-कभी। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको मोटर कंट्रोलर आपको यहाँ पे यूज़ करना है। अगर आप solar panel के थ्रू आप कोई भी पंखा वगैरह चलाते हैं तो यहाँ पे आपको कंट्रोलर लगाना बहुत ही जरूरी है, या solar panel चार्जिंग कंट्रोलर जो मिलते हैं उसको आप यहाँ पे लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स इसको यूज़ करके आप बहुत ही आसानी से फ्लैट बैटरी को आप यहाँ पे चार्ज कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको कहना चाहता हूँ, आपको solar panel जो चार्जिंग कंट्रोलर होते हैं उसको आपको कनेक्ट करना है, उसके थ्रू आपको बैटरी को चार्ज करना है। अगर आप ट्यूबलर बैटरी भी चार्ज करना चाहते हैं तो उसके लिए भी फ्रेंड्स आपको सोलर चार्ज कंट्रोलर जो है उसको आपको लगाना होगा। तो फ्रेंड्स ये loom solar का जो solar panel है बहुत ही अच्छा मुझे लगा है और बहुत ही यूजफुल है। फ्रेंड्स इसके ऊपर मैं एक दो वीडियो नेक्स्ट टाइम बनाऊंगा जरूर। आप अगर इसको परचेस करना चाहते हैं तो परचेस कर सकते हैं, इसका लिंक मैं मेरा वीडियो डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगा और वहां पे क्लिक करके आप इसको परचेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो पे इतना ही। इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज एक लाइक कर दीजिए और आपका फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कीजिए। और फ्रेंड्स अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब बटन पर जरूर क्लिक कीजिए। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो पे आपके साथ फिर से हाजिर होऊंगा एक नया वीडियो लेके। तब तक के लिए गुड बाय।